Hey viewers, welcome back my channel Stree Struggle. आज मेरे दिन की शुरुआत सुबह के दो बजे हुई थी और अभी जो है बज रहे हैं ढाई। उठने के बाद मैं फ्रेश हुई, मुँह धोया और उसके बाद जो है फिर अब मैं पढ़ने के लिए बैठूंगी। मैं आपको रियल टाइम फ़ोन में भी सर्च करके दिखा रही हूँ। तो यहाँ पर जो है मैं पढ़ रही हूँ पॉलिटी अपना। और जैसे कि अगर आप मेरे डेली के व्यूवर्स हैं तो आप लोगों को पता ही होगा कि अभी पिछले कुछ दिनों से मेरी बेटी की जो है तबीयत बिल्कुल भी सही नहीं है। उसको फीवर हुआ था और वोमिटिंग इतनी ज़्यादा थी कि दिन भर और रात में भी उसको वोमिटिंग होती जा रही थी। इसलिए एक दिन मेरा जो है व्लॉग भी नहीं आया था और मेरी स्टडी भी जो है काफ़ी डिस्टर्ब हो गई थी। तो शाम के टाइम जब मैं पढ़ने का सोच रही थी, हालांकि मैं थोड़ी देर पढ़ी, लेकिन उसके बाद जो है बच्चे सो नहीं पा रहे थे लाइट की वजह से, तो मैंने लाइट को ऑफ़ कर दिया था और बच्चों को सुला दिया था। और उसके बाद जो है मेरी नाइट में ही आँख खुल गई। पता नहीं क्यों मुझे अजीब सी बेचैनी हो रही थी और मेरा जो है बिल्कुल भी मुझे नींद नहीं आ रही थी। उसका एक कारण तो यही था कि अभी एग्ज़ाम है ग्यारह फरवरी को, जैसे कि आप लोगों को पता ही है, और एक दिन मेरा बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया था, तो इसलिए बस फिर जो है मैं उठ गई। मैंने सोचा चलो अभी काफ़ी टाइम है, अभी नहीं उठती हूँ और ना ही पढ़ती हूँ। मैंने फ़ोन में अलार्म चार बजे का लगा हुआ था क्योंकि आज का मेरा टारगेट था कि मैं चार बजे उठकर पढ़ूँगी, लेकिन मैंने दस पंद्रह मिनट इतना ट्राई किया लेकिन मुझे बिल्कुल भी नींद नहीं आ रही थी। फिर मैंने सोचा चलो इस टाइम को वेस्ट करने से क्या फ़ायदा, इससे तो मैं यहाँ पर पढ़ने के लिए बैठ जाती हूँ। तो यहाँ पर दो पच्चीस तक मैं पढ़ने के लिए बैठ गई थी और अब टाइम हुआ है तीन अड़तीस। एक घंटा मैं अपनी पॉलिटी का कंप्लीट करने के बाद फिर यहाँ पर मैं अपनी करंट अफेयर्स की क्लास लेने लगी थी, जो मैराथन क्लासें आजकल चल रही हैं यूट्यूब पर बहुत सारी आ रही हैं, तो उसी की जो है यहाँ पर एक डोज I S करके चैनल है, तो उन वे सर जो है काफ़ी अच्छा पढ़ा रहे हैं, तो मुझे उनका पढ़ा हुआ काफ़ी समझ आ रहा है। तो बस अभी जो है मैं उन्हीं को फॉलो कर रही हूँ। मैंने दो तीन वीडियोस और भी देखे हैं अदर चैनल पर, लेकिन मुझे उनसे जो है इतना अच्छा समझ में नहीं आया। तो वही होता है, जिसका आपको ज़्यादा अच्छा समझ में आता है उसी का आपको पढ़ना चाहिए, क्योंकि तब इंटरेस्ट भी आता है, मन भी लगता है। और इनकी एक मैराथन क्लास लेने के बाद एक क्लास इनकी तीन घंटे की है और मैंने आज जो है इनकी दो क्लासें ली थी स्पीड बढ़ाकर, और एक घंटे की तीन घं-, एक घंटे, एक क्लास तीन घंटे की लेने के बाद सॉरी बाद में जो है इन्होंने एम सी क्यूज़ वगैरह भी कराए थे, पच्चीस एम सी क्यूज़ कराए थे, तो उन्हें मैं अच्छे से सोल्व कर पा रही थी। तो एक आधी क्वेश्चन मेरा गलत हुआ और उसके बाद जो है मुझे काफ़ी जो है इंटरेस्ट भी आने लगा था पढ़ने में, क्योंकि जब हम कुछ करने लगते हैं ना, हमारे क्वेश्चन सोल्व होने लगते हैं, तो फिर हमें और भी ज़्यादा मन करता है पढ़ने का, करने का। और आज की मेरी जो स्टडी थी वो पाँच बजे तक हुई कंप्लीट। और उसके बाद जो है फिर मेरे, मेरा बेटा है यूवी, उसको भी वोमिटिंग हो गई, पता नहीं क्यों, और उसको भी फीवर हो गया था। तो फिर उसको वोमिटिंग हुई तो उसी तरीके से जो है डिस्टर्ब हो जाता है, फिर मेरा डिस्टर्ब हुआ। लेकिन यह है कि मुझे मतलब सेटिस्फेक्शन था कि मैंने अपनी जो है ढाई घंटे की पढ़ाई बहुत अच्छे से कंप्लीट कर ली थी। तो उसके बाद बेटे को दवाई दी, फिर उसको जो है वोमिटिंग की उसने, उसके बाद उसको मैंने दोबारा से सुला दिया था। फिर उसको सुलाने के बाद जो है फिर मैं जगी गई थी। उसके बाद जो है घर की साफ़ सफाई की और बस फिर मैं नहाने के लिए चली गई और नहा धोकर जो है मैं पूजा करने लगी थी। फिर तो यह बच्चे भी जगी गए थे और ये होता है ना वायरल होता है, जैसे मतलब एक में आ जाता है तो फिर दूसरे बच्चों के साथ लग ही जाता है, तो ऐसा ही कुछ हुआ है। और ये वोमिटिंग और फीवर का तो इतना ज़्यादा चला हुआ है ना, बहुत ज़्यादा चला हुआ है।
और अपनी पूजा पाठ करने के बाद फिर आ गई थी मैं किचन में। और आज मैं बनाने वाली हूँ आलू के पराठे, क्योंकि बच्चों का कुछ भी खाने का मन नहीं है। बेटी ने दो दिन से कुछ भी नहीं खाया, सब्जी रोटी का खाने का तो उसका मन ही नहीं था बिल्कुल भी। और वैसी कोई मैदा वाली मैक्रोनी या मैगी वगैरह मैंने नहीं दी, क्योंकि फीवर है, नुकसान करेगा। तो उससे तो अच्छा मैंने सोचा चलो घर पर ही कुछ अच्छा सा बना देती हूँ। पराठे बच्चे बहुत शौक से खाते हैं तो उनका पेट भर जाएगा। और यहाँ पर ये वही सर है जिनकी मैं क्लास ले रही हूँ, तो इनकी जो है मैंने फ़ोन रख लिया था पास में कि थोड़ा बहुत कुछ सुनूंगी तो कुछ तो कानों में जाएगा ही काम करते करते, क्योंकि सुनी हुई चीज़ें भी कई बार जो है याद आ जाती है कि हाँ हमने ये सुना था। तो इस तरीके से जो है मैनेज करने की कोशिश कर रही हूँ कि ताकि हो जाए मैनेज, क्योंकि बस अब पेपर जैसे जैसे नज़दीक आ रहा है तो दिल की धड़कनें भी बहुत ज़्यादा जो है बढ़ रही हैं। और मैं अपना देखो हंड्रेड परसेंट ही दे रही हूँ, खूब अपनी तरफ से मैं खूब मेहनत कर रही हूँ, लेकिन house wife के साथ इतना पॉसिबल नहीं हो पाता। फिर भी जो है कुछ ना कुछ अड़चने आई जाती है, जैसे कि अब देखो दोनों बच्चे ही बीमार हो गए इस टाइम पर, हफ्ता बचा है एग्ज़ाम का और ऊपर से बच्चे बीमार हैं तो थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो गया है। तो बस चलो कुछ नहीं, बच्चों को भी देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि बच्चों को बिल्कुल भी अनदेखा नहीं किया जा सकता है। और उसके बाद जो है मैंने फिर यहाँ पर बेटे को हाथ में ही धुला था उसका, उसको नहलाया नहीं था क्योंकि उसको भी फीवर हो गया था। और दवाई देने के बाद उसको जो है फीवर में आराम भी हो गया था और वो मैटिंग में भी उसको आराम हो गया था। तो उसको यहाँ पर जो है रेडी कर दिया है। और जैसे कि आप लोगों को मैंने बताया था, तो आप लोग भी मुझे कमेंट्स कर रहे थे कि दीदी इस पोस्टर पर जो है आप दूसरा लगा दीजिए। तो यहाँ पर कुछ मैंने ऐसा ही किया है, क्योंकि इस ये बच्चे जो है बिना कपड़े के हैं और इस वजह से जो है मेरी यूट्यूब वीडियो को रिमूव कर दिया गया था। तो आज मैंने इस पर ये हमारे पास घोड़े वाली जो है पिक रखी थी, तो इसको जो है मैंने यहाँ पर लगा दिया है। और बस खाना पीना सब हो गया था और मैंने जो है एक साथ ही इतना खाना बना लिया था ताकि मुझे दोपहर का ना बनाना पड़े और बस जो है मैं फिर आराम से अपनी पढ़ाई को अच्छे से कर पाऊँ। तो यहाँ पर खाना बनाने के बाद जो बाकी के काम थे वे भी मैं निपटाने लगी हूँ। मैंने किचन की क्लीनिंग की और झाड़ू लगाया, दूध आ गया था, दूध गर्म करने के के लिए रख दिया साथ के साथ, और अपने काम यहाँ पर मैं निपटा रही हूँ। अच्छा, मुझे एक कमेंट्स ये भी आ रहा था कि दीदी आप पीसीएस के लिए प्रॉपर स्ट्रेटजी बताइए। तो देखिए जी, जब तक ग्यारह तारीख तक एग्ज़ाम है तो तब तक मैं आप लोगों के साथ नहीं शेयर कर पाऊँगी, लेकिन ग्यारह तारीख के बाद मेरा पूरा फोकस जो है पीसीएस पर ही रहेगा। और जैसे जैसे मैं तैयारी करूँगी वो अपनी स्टडी जर्नी मैं आप लोगों के साथ डेली शेयर किया करूँगी। और इस बार मैं कुछ नया भी ट्राई करने का सोच रही हूँ कि जो भी मैं आपको स्ट्रेटजी बताऊँगी, जो जो मैं करूँगी वही आप लोगों के साथ शेयर करूँगी और डेली के टारगेट भी दिया करूँगी। तो जी यहाँ पर काम करने के लिए मैं बैठ गई थी और आज मैं करूँगी अपना हिंदी घटना चक्र से ही। उससे पहले जो है मैं यहाँ पर कुछ मैंने नोट्स में लिखा था, जैसे कि नोबेल प्राइज़ है तो वे मैंने जो है नोट डाउन किए थे, तो एक बार मैं उनका रिवीजन कर लेती हूँ क्योंकि नोबेल प्राइज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इनके नाम ना कुछ ऐसे होते हैं कि जल्दी से याद नहीं हो पाते, तो वही जो है मैं यहाँ पर रिवीजन कर रही हूँ। उसके बाद जो है यहाँ पर मैं पढ़ने के लिए बैठ गई थी और आज जो है मेरी बेटी को भी काफ़ी आराम था, तो बस वो जो वो भी जो है पढ़ने के लिए बैठ गई थी क्योंकि अब उनके भी एग्ज़ाम आने वाले हैं।
उनके छब्बीस फरवरी से एग्ज़ाम है, तो अब सिलेबस तो उनका भी कंप्लीट हो चुका है, बस रिवीजन ही चल रहा है। और वैसे भी वो तीन चार दिन से स्कूल नहीं गई है, तो जो भी होमवर्क मैम ने भेजा था उसी का जो है यहाँ पर पढ़ रही है कि बेटा तू भी याद कर ले। और अभी जो है मेरे हस्बैंड ने उसको दवाई दी है फीवर वगैरह की। आज छुट्टी है तो आज जो है मैं काफ़ी फ्री हूँ बच्चों की वजह से। बच्चों का मुझे कोई काम नहीं है, वही प्रॉपर दवाई दे रहे हैं, जो भी देखना करना है वो सब कर रहे हैं। तो जब वो घर पर रहते हैं तो मेरी काफ़ी हेल्प कर देते हैं। जैसे कि आज संडे है और ये संडे का ही वीडियो है, तो दिन भर बच्चों को किस टाइम कौन सी दवाई देनी है, क्या देना है, मैं बिल्कुल फ्री हूँ। मैंने कुछ भी नहीं किया, बस घर के काम किए और उसके बाद जो है मैंने अपनी पढ़ाई पर फोकस किया है और बाकी सब वही देख रहे थे। तब घर पर होते हैं तो देखो हेल्प कर देते हैं, लेकिन जब ऑफिस चले जाते हैं तब एक मजबूरी हो जाती है कि फिर कैसे करेंगे। तो बस यहाँ पर जो है अब मैं कर रही हूँ अपना घटना चक्र से ही पर्यायवाची। तो आज मैं पर्यायवाची का ही जो है रिवीजन करने वाली हूँ। पहले मैंने इनको एक एक बार कर रखा है, लेकिन मैंने एक एक बार ही किया है और मेरा रिवीजन नहीं हो पाया है। तो बस अब जो है मेरा पूरा फोकस इसी पर है कि रिवीजन ही मैं ज़्यादा से ज़्यादा कर लूँ। और अधिकतर जो है मैं मैराथन क्लासें देख रही हूँ। जैसे मैं इसमें से देख लेती हूँ, बुक है मेरे पास, और फिर मैं मैराथन क्लास देख लेती हूँ उसी सब्जेक्ट की, तो मुझे जो है थोड़ा सा कॉन्सेप्ट जो है क्लियर हो जाता है और समझ अच्छे से आ जाता है। आप लोगों की स्टडी कैसी चल रही है आप लोग भी कमेंट्स करके ज़रूर बताना। और बिल्कुल भी स्ट्रेस नहीं लेना है, टेंशन नहीं लेना है, जितना हो पा रहा है उतना करिए, लेकिन परेशान मत होइए, क्योंकि परेशान होकर कुछ भी नहीं होगा। जितना टाइम है उसी में उतना ही कीजिए। और मैंने अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिया है, प्रिंट भी निकलवा लिया है। और बस आप लोगों ने किया या नहीं ये भी बताना। और आपसे फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।